Hello what's up guys my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, तो बताना चाहूँगा कि आज हमारा इलेवेंथ डे होने जा रहा है एंड अभी तक अगर आपने वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोर्स को चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ चेकआउट कर लीजिएगा। Part one, part two and, and हमारा जो final part three that is our ecommerce website मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, तो जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। सो गाइस, बिना किसी देर के अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो कि आज हमारा डे 11 है एंड बहुत अच्छी बात है अगर आप कंटिन्यूसली इसको देख रहे हो तो। आज कुछ हम एक, अ, सिंपल सा प्रोग्राम देखेंगे, लेकिन कुछ नया जरूर सीखने वाले हैं हम, ठीक है। एवरीडे कुछ ना कुछ नया जरूर होगा। तो नाउ आज हमारा डे 11 का क्या प्रो-, आई मीन प्रोग्राम है, आप देख सकते हो। Write a function that takes a number as input and returns the sum of its digit, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हो we have a 1 2 3 and then 4। तो ये क्या हो रहा है बेसिकली, यहाँ पे कुछ ऐसा ही है, आप ऐसा समझ लो 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4। तो इनको अगर हम प्लस करते हैं then your, uh, like output will be 10, इसका टोटल बेसिकली 10 होगा, राइट। देन अगर इसको हम टोटल करते हैं तो 21 होने वाला है। एंड आई होप गाइस आप ऑलरेडी समझ चुके हो। So now it's your chance, video को करिए अभी के अभी pause and at least 10-20 minutes आप सोचिए कि हम इसको कैसे कर सकते हैं। अगेन इसको गाइस सॉल्व करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके से, आई मीन बहुत सारे तरीके, आप कोई भी अप्रोच अपना सकते हो। तो देखिए मैं कौन सा अपनाता हूँ। So let's define our function, है ना, सिंपल, एंड हम एक आर्गूमेंट उसमें पास कर रहे हैं। तो एक काम करते हैं, उस आर्गूमेंट हम कोई एक्सेप्ट कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। So let's, okay it's a number, so let's go with number, ठीक है। देखो गाइस, एक सिंपल फंडा तो ये है कि अगर मुझे सम निकालना हो इनका तो मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट तरीके, लेकिन एक बहुत सिंपल तरीका ये है, एंड मैं हर बार आपको बोलता हूँ कि कभी भी सम निकालना हो, एवरेज निकालना हो, या कुछ भी ऐसा प्रोग्राम लिखना हो जिसका आउटपुट एक सिंगल डिजिट हो, देन हम रिड्यूस मेथड यूज करते हैं। एंड ये जो रिड्यूस मेथड है ये तो आपका एरे के अंदर आता है, but this is your number, ये तो आपका एक नंबर है, है ना। तो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं भी, टाइप ऑफ में अगर मैं ये नंबर करता हूँ, है ना, लेट्स सी हमें क्या देता है ये। मैं अगर यहाँ चलता हूँ तो, अ, नंबर नंबर नंबर, या ऑब्वियसली अनडिफाइंड तो क्योंकि हमने इसको रिटर्न कुछ नहीं किया, but it's a number. And number पे मैं ना रिड्यूस मेथड यूज़ नहीं कर सकता, तो मुझे क्या करना है, मुझे इसको एरे में कन्वर्ट करना है, ठीक है। मैं एरे में कन्वर्ट करता हूँ। अगेन मैं ये जो अप्रोच अपना रहा क्योंकि मुझे एरे मेथड्स पसंद है, इसको करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं, but let check it out कि इसको हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। सो, uh, लेट ए आर कर देता हूँ, we have a array dot from, है ना, हम इसका यूज़ कर सकते हैं। हम एरे बेसिकली हम स्प्लिट मेथड भी यूज़ कर सकते थे, बट वो आपका गाइस स्ट्रिंग में काम करता है, right. So let's do one thing, इस नंबर को अगर मैं यहाँ पास कर देता हूँ एंड ये वाला जो पार्ट है, एक सेकेंड, यहाँ पे मैक में आपको ऑल्ट प्रेस करके <laughs> नीचे कैसे आता है वो देखना पड़ेगा, बट जो भी हो मैं वापस से ये लिख देता हूँ एंड आप लोगों को दिखाता हूँ कि मुझे अब क्या मिल रहा है यहाँ पे, ठीक है। सो आप देख सकते हो गाइस मुझे एक एम्प्टी एरे आ रहा है, मुझे कुछ भी नहीं आ रहा, मुझे एक एम्प्टी एरे आ रहा है, ठीक है। हम अब क्या करेंगे मैं आपको बताता हूँ। ये जो पार्ट आपको दिख रहा है, क्यों ना इसको मैं स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दूँ, क्योंकि स्ट्रिंग को अगर हम कन्वर्ट करते हैं तो स्ट्रिंग बेसिकली आपका एक इटरेबल ऑब्जेक्ट है, एंड कोई भी इटरेबल ऑब्जेक्ट को हम बहुत इजीली एरे डॉट फॉर्म की मदद से एरे में कन्वर्ट कर सकते हैं, है ना। ये हम ऑलरेडी हमारे JavaScript कोर्स में पढ़ चुके थे। अब अगर ये मैं करता हूँ एंड बूम गाइस सी, ये देखिए एक दो तीन चार चार तीन, बेसिकली जो भी मुझे एरे में बन के मिल गया। But the only problem is कि ये ना अभी भी स्ट्रिंग फॉर्मेट में। अब, अब देखना ये एरे तो बन चुका है। So what I can do is return. अब गाइस ये बहुत ज़्यादा सिंपल है, हम बहुत बार देख चुके हैं, एंड अभी तक अगर आपने नहीं देखा then I highly recommend please इस वीडियो में जो रिड्यूस मेथड है उसको चेकआउट कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो हम एक कॉल बैक फंक्शन पास कर देते हैं यहाँ पे। We have a accumulator and then guys we have our current element, ठीक है। अब यहाँ पे तो अब कुछ नहीं करना, आपका ये जो एक्यूमुलेटर होगा प्लस इक्वल टू आपका ये करंट एलिमेंट कर दो एंड एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू जीरो दे दो, हो गया ख़त्म। अब आपको लग रहा है आपका काम हो गया, ठीक है। मैं अब अगर एंटर हिट करता हूँ तब आप देखोगे कि गाइस हमारा काम बराबर हुआ है, बट द प्रॉब्लम इज जब भी आप किसी स्ट्रिंग को कभी भी लाइक यू नो एडिशन करना चाहते हो देन वो एडिशन होता है, बट वो क्या किस तरीके से एडिशन करता है बोलने से एक दो तीन चार जीरो वन टू थ्री जीरो, क्यों? बिकॉज हमारा डिफॉल्ट वैल्यू जीरो था एक्यूमुलेटर का। तो ये क्या कर रहा है, कॉन्केटिनेट कर रहा है यहाँ पे। मुझे तो इनको एडिशन करना था, तो एडिशन तब होगा जब इसको हम वापस नंबर में कन्वर्ट कर देंगे। तो एक सिंपल फंडा, जब भी आप एरे डॉट मेथड यूज करते हो, we have a second argument जहां पे आप बोल दो कि मुझे जो भी वैल्यू नंबर फॉर्मेट में चाहिए, कंट्रोल एस से। सो बेसिकली अब मैं स्प्लिट कर रहा हूँ इंटू नंबर, ठीक है। तो अब अगर इसको मैं रन करता हूँ and boom guys see it's at दस दस एंड देन इक्कीस, मेरा काम हो गया। तो आप देख ही सकते हो गाइस कितनी इजीली जस्ट एक वर्ड लिखने से हम, हमें बेसिकली एरे मिल गया, वो भी नंबर फॉर्मेट में। तो हर एक एलिमेंट का अब अगर मैं आपको टाइप चेक कराऊंगा ना तो वो आपको नंबर ही मिलेगा। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आएगा एंड ये आपने कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा होगा। अगेन इसको करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं, है ना। जैसे कि मैंने तो स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दी, फिर मैं लाइक एरे बनाया, रिड्यूस मेथड यूज़ की, बाद में पता चला भाई कॉन्केटिनेट हो रहा है ये तो, इसलिए मैंने उसको वापस नंबर में कन्वर्ट कर दी एंड अब सब सही है। अब इसको बहुत easily I guess you know बिना स्ट्रिंग में कन्वर्ट करे भी कर सकते थे, कुछ है कैसे? आ या आया perfect. See so guys it's a homework, it's a challenge. Now you need to write a function which calculates the sum of digits without converting them into a string. आपको नंबर को अब स्ट्रिंग में कन्वर्ट नहीं करना है, बिना उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करे आपको ये आउटपुट निकालनी होगी। So guys it's a होमवर्क, आप प्लीज़ उसको सॉल्व कीजिएगा एंड कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। ऑल राइट गाइस, तो आज इस वीडियो के इतने, आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के लाइक शेयर कर दीजिए, hashtag J S in 100 days लिख के आप कुछ भी कमेंट कर सकते हो, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। JavaScript वाली वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। और next target is 1 million subscriber, so अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.